हाय हाय बच्चों, स्वागत है तुम्हारा भारत के सबसे विश्वसनीय एजुकेशनल प्लेटफॉर्म जहां पे हम कर रहे हैं IIITJEE MAINS और एडवांस की तैयारी। आज हम पढ़ने वाले हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ, जिसको दूसरे धर्म की भाषा में कन्वर्जन ऑफ ग्राफ भी कहा जाता है। पिछले लेक्चर में हमने ग्राफ बनाना सीख लिया, रीडिंग ऑफ ग्राफ सीख ली। अब हमारे जो बाबू सोना है वो पढ़ने आए हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ, और ये 1D मोशन का आखिरी टॉपिक है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये 1D मोशन का आखिरी लेक्चर हो। इसके बाद क्या शुरू होगा माट साहब? माट साहब इसके बाद शुरू करेंगे 2D मोशन, यानी कि projectile motion, relative motion, rain man problem बहुत फेमस होता है, उसका नाम तुमने सुना होगा, तो वो सारी चीज़ें हम शुरू करने वाले हैं। तो मेरा बच्चा आज क्या पढ़ेगा? Conversion of graph. एक धर्म में ग्राफ दिया है <laughs> उसकी, उसी ग्राफ को दूसरे धर्म में कैसे बनाए। खूबसूरत सी राइटिंग में जो मैं बेस्ट लिख सकता हूं उसमें मैं अपनी आज हेडिंग दे देता हूं, जिससे हम कहते हैं कन्वर्जन ऑफ ग्राफ। मेरा पसंदीदा शब्द है ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन वाह ऑफ ग्राफ वाह। इसके नीचे एक सुंदर सी रेखा लिटा दी मैंने। अब लेटे हुए रेखा को तुम देखो। ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ में हम करते क्या है, सरल सी एक लाइन में मैं तुम्हें बात बताऊं तो करते हैं, एक ग्राफ दिया होता है, उसे टुकुर टुकुर देखते हैं और उसी ग्राफ को देखते देखते हम दूसरी ग्राफ को बना लेते हैं। इसे हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ। ठीक, यानी कि सर हमें क्या करना होगा, हमें एक ग्राफ दिया होगा, उसे देख के टुकुर टुकुर दूसरा ग्राफ बनाना होगा। एक ग्राफ दिया है, इससे आपको ग्राफ टू बनाना है। ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ में हमें बस यही करना है। इस टॉपिक को सिखाने का एकमात्र तरीका है वो है सवाल कराकर सिखाना। तो सर डायरेक्ट सवाल पे ले चलोगे, कुछ ऐसे ज्ञान नहीं दोगे कि कैसे बनाते हैं? मैंने बोला सिर्फ एक ज्ञान दूंगा और उसी ज्ञान पे तुम्हारे जिंदगी की सारी दुविधाएं इस टॉपिक के अंदर वाली चुटकी में खत्म हो जाएंगी। क्या है सर, तुमने फॉर्मेशन ऑफ ग्राफ और रीडिंग ऑफ ग्राफ के लेक्चर से सीख लिया है कि ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ करते कैसे हैं, बस उसे उजागर कर देना है। जैसे उदाहरण के तौर पर मैं बताऊं, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन जो तुमने नाइन्थ में पढ़ी ना, वो तुम्हें बचपन में पता थी, बस तुम्हें नाइन्थ में उजागर कर दी गई। उदाहरण के तौर पे तुम एक गेंद, कहानी सुना रहा हूँ, ये तो करूंगा ही, ये फिजिक्स की तुम्हें मैं रिलेट करा रहा हूँ। तुम बचपन में गेंद रखते थे कहीं पे, सुबह में रख दिया और फिर मम्मी पापा के पास टीवी वीवी देखा, फिर तुम्हें मन किया कि गेंद से खेलते हैं, तो तुम गेंद को वहीं पे ढूंढने जाते थे जहां पे रखा। इसका मतलब तुम्हें पता था ना कि गेंद जहां मैंने रखी है वहीं रखी होगी। इसका मतलब तुम्हें फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन पता था कि अगर उसे कोई हटाए नहीं तो वो वहीं पे मौजूद होगी, यानी कि रेस्ट में है तो रेस्ट में रहना चाहिए। अगर वो वहां पे नहीं है तो फिर पूछते मम्मी मेरी गेंद कहाँ है, क्योंकि तुम्हें पता था कि वो बिना एक्सटर्नल फोर्स लगाए उस जगह से हिल ही नहीं सकती। तुम्हें तो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन पता थे।
तुम्हारे पापा तुम्हें बॉल कैच करने को देते थे, या तुम यहाँ पे खड़ा हो और पापा सामने है और तुम्हें बॉल दिया पापा ने और तुम पापा ने कहा कि बॉल फेंक बेटा मेरे तक, तुमने बॉल को मन में कैलकुलेट किया और उसी अंदाजे से फेंका जितने दूर पे पापा खड़े हैं। अगर पापा दूर है तो ताकत से फेंका, पापा नजदीक है तो धीरे से फेंका। यानी कि तुझे तो Newton second law of motion भी पता था बच्चा कि मास इंटू एक्सेलरेशन से फोर्स कितना लगाएं कि कहां तक बॉल पहुंचे। तुम्हें पापा ने बोला बेटा दीवार में सर मार दे, बोला नहीं पापा मुझे ही चोट लग जाएगी। थर्ड लॉ ऑफ मोशन पता था, लेकिन नाइन्थ में तुम्हें ऑफिशियली बताएगी। उसी तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ जो है आपने रीडिंग और फॉर्मेशन में सीख ली। मैं तो सिंपली तुम्हें यहाँ पे उजागर करूंगा। तीन तरीके के ग्राफ में मेनली ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। तीन ग्राफ लिखवा रहा हूं, पहले से दूसरे में जाना होगा, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से दूसरे में, दूसरे से पहले में, यही जिंदगी में काम करना है। पहला ग्राफ है वीटी ग्राफ, दूसरा ग्राफ है एक्सटी ग्राफ और तीसरा ग्राफ है एटी ग्राफ। वीटी ग्राफ यानी वेलोसिटी टाइम, एक्सटी यानी पोजीशन टाइम और एटी यानी कि एक्सेलरेशन टाइम। अब हम तीन डंडियां बनाने की कोशिश करते हैं जिसको हमें एक टेबल के तौर पे रट्टा मार लेना है। अगर ये तुमने रट्टा मार लिया, तुम्हारे जेईई मेंस में एक सवाल पक्का तुमसे सॉल्व होगा। ये मैं बना रहा हूं पोजीशन टाइम ग्राफ, ठीक। ये हो जाएगा मेरा वेलोसिटी टाइम ग्राफ बच्चा, और ये हो जाएगा बच्चा हमारा एटी ग्राफ। तीन हमने पन्ना बना लिए, पेजवा बना लिया, अब इस पे हम बनाएंगे ग्राफवा। मान लो कि एक्सटी ग्राफ ऐसा है, ऐसा पढ़ना ग्राफ हमने सिखाया कि बचवा ये ग्राफ का जो स्लोप है, स्लोप किसे कहते हैं, एम, स्लोपवा है वो इंक्रीज कर रहा है, ठीक। अब इस ग्राफ पे आप कहीं भी थीटा लोगे तो वो हमेशा पॉजिटिव ही आएगी, ठीक। यानी कि टेन थीटवा जो है हमारा बचवा वो हमेशा क्या है, पॉजिटिव है। यानी कि स्लोप मेरा क्या है बच्चा, पॉजिटिव है। ये दो कंक्लूजन मैंने इस ग्राफ को पढ़ के निकाले। ये कहां से सीखा मैंने, ये reading of graph Snehit Mishra sir के लेक्चर से सीखा। आगे बढ़ते हैं तो, और स्लोप ऑफ एक्सटी ग्राफ क्या देता है बच्चा, स्लोप ऑफ एक्सटी ग्राफ देता है हमारा वेलोसिटी। ये भी हमने कहां सीखा, रीडिंग ऑफ ग्राफ से सीखा। तो अगर एक्सटी ग्राफ का स्लोप पॉजिटिव है और इंक्रीजिंग है तो हम इसको ऐसे बना देंगे, यानी कि एक्सटी ग्राफ अगर पॉजिटिव और इंक्रीजिंग है तो वेलोसिटी देखो पॉजिटिव और इंक्रीजिंग, हमने एक रफ डायग्राम इस तरह से बना दिया। अब वीटी ग्राफ पे आते हैं। वीटी ग्राफ का कांस्टेंट है स्लोप, आप देख सकते हो थीटा कांस्टेंट है, यानी कि इसका जो स्लोप है वो क्या है बच्चा मेरे, कांस्टेंट। अरे याद है ये सब बतिया हो, कांस्टेंट है। इसके बाद स्लोप क्या है बच्चा, स्लोप भी पॉजिटिव है, काहे मार्ट सब पॉजिटिव है, काहे कि थीटा देखो हमेशा पॉजिटिव है और लेस देन 90 डिग्री है। इसमें भी लेस देन 90 डिग्री थी तो पॉजिटिव आई, इसमें भी लेस देन 90 डिग्री है तो स्लोप पॉजिटिव आएगी। अब एम जो है वो कांस्टेंट है, हाँ कांस्टेंट है, ठीक है।
यानी कि डी वी बटा डी टी, ई क्या होता है सर? ई होता है स्लोप। इसका स्लोप क्या होगा सर? इसका स्लोप होगा डी एक्स बटा डी टी है। हाँ, और जो मुझसे पढ़ चुके हैं उन्हें तो पता ही है। डी वी बटा डी टी जो स्लोप है, जो कि क्या है बच्चा, पॉजिटिव है और कांस्टेंट है, और इसका स्लोप डी वी बटा डी टी क्या देता है? एक्सेलरेशन। हाँ मास्टर साहब, एक्सेलरेशन तो देता है। तो मैंने बोला था इस डेटा के अकॉर्डिंग एक्सेलरेशन में ग्राफ बना दो। तो पहले तो एम पॉजिटिव है, एम कौन है? ए, यानी एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। अगर ये जीरो है तो पॉजिटिव जाने के लिए हमें थोड़ा ऊपर जाना होगा। और एम क्या है? कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का ग्राफ बनता है इसे सीधी रेखा लेटी हुई। तो लेटी हुई रेखा तुम्हें पसंद है तो तुमने ये ग्राफ बना लिया। तो जहां भी तुम्हें डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ या पोजीशन टाइम ग्राफ इस तरीके से ऊपर वाली चंदा मामा दी हो, उसको कन्वर्ट करके तुम्हें वीटी ग्राफ में इसे सीधी तिरछी लाइन दिखानी है और एटी ग्राफ में तुम्हें ये वाली लाइन दिखानी है। ये पहला डेटा हो गया, ठीक। इस पे मैं तुम्हें अगर सवाल दूं एक करने को, तो मैंने बोल दिया कि बेटा एटी ग्राफ ऐसे बना है, तुम जरा पोजीशन टाइम ग्राफ बना के दिखाना मुझे। तुमने बोला कि सर डेटा के अकॉर्डिंग एटी ग्राफ ऐसा होने पे एक्सटी ग्राफ ऐसा होता है। तुमने बोला लो मट सा बन गई। मैंने बोला बहुत बढ़िया, पहली बार कराया, तुरंत थ्योरी बताई, तुरंत सवाल दिया, तूने बना दिया। <laughs> ये तो पता चलेगा जब एग्जाम में तुमसे पूछा जाए। पहला हमने ये पॉइंट बनाया कि एक्सटी ग्राफ अगर ऐसा होगा तो वीटी ऐसा होगा, एटी ऐसा होगा। अगले पे चलते हैं। इस बार नीचे वाला डेटा को मिटा देता हूँ क्योंकि हमें तो मेन मुद्दा है आम खाने से कैसे लाया, हमें गुठली गिनना ही नहीं है, हम गुठली जिंदगी में कभी गिनते ही नहीं। दूसरी बात बचुआ, फिर तीन पेज बनाते हैं अपन, और तीन पेज में फिर हम सुंदर सुंदर सी रेखा को लाएंगे। एक्स टी, ये वाई टी क्या कर रहा है यहाँ पे, वी टी और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ। अब ऊपर वाले हंसता हुआ ग्राफ तो नीचे वाला रोता हुआ ग्राफ। अब मैं इसका डायरेक्ट तुम्हें ग्राफ यहाँ बताता हूँ कि इसकी ग्राफ जो है वो नीचे की तरफ बनेगी, तुम चेक कर सकते हो। इसका जो स्लोप है वो डिक्रीजिंग है लेकिन पॉजिटिव है, इसका तो फिर स्लोप डिक्रीजिंग होना चाहिए और पॉजिटिव, तो यहाँ से शुरू हुआ और नीचे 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 जाता गया ना, डिक्रीज करता गया। तो सर जब इसका स्लोप जो है, इसका स्लोप क्या है बचुआ, इसका स्लोप है नेगेटिव, क्योंकि थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री है, और जब थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री हो तो स्लोप क्या होता है, नेगेटिव। और जब स्लोप नेगेटिव है यानी कि एक्सेलरेशन इस ग्राफ के अकॉर्डिंग नेगेटिव है, तो जब ग्राफ 80 कर्व बनाएंगे तो हमारा जो एक्सेलरेशन है वो यहाँ से शुरू होगा, लेकिन इसका स्लोप नेगेटिव तो है, नकारात्मक है, लेकिन कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट के लिए हम सीधी रेखा खींच देते हैं। यानी कि बाबू अगर एक्स टी ग्राफ इधर से हो तो वी टी ग्राफ ईसा होता है और ए टी ग्राफ ईसा होता है। मान लो कि इसी को हम ऊपर ले जाकर के फिर नीचे ऐसे कर देते तो ये वाली जो ग्राफ है बच्चू वो इधर चली जाती, और ये वाली जो ग्राफ है ये कहीं नहीं जाती है, सीधे थोड़ी दूर और बढ़ जाती। ठीक है, ठीक है, नोट करो। दूसरा आपका टेबल, इसी टेबल पे तुम्हारी जिंदगी बीतेगी इस टॉपिक की, इसके अलावा तुम्हें कुछ जानने की जरूरत है ये नहीं है। लिखा? मजा आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये हंसता हुआ हो गया, ये रोता हुआ हो गया, तो मुस्कुराता हुआ, मुस्कुराता नहीं, कुछ नहीं करता हुआ, बस ऐसे हम्म, ऐसा सीधा रेखा वाला, यानी कि एक्स टी ग्राफ ऐसे गया सीधी लाइन में, तो इसका ना स्लोप इंक्रीजिंग है ना डिक्रीजिंग है, इसका ना स्लोप इंक्रीजिंग है ना डिक्रीजिंग है। यानी कि पहले इसको मैं डेटा समझाता हूं ताकि तुम्हें क्लियर होगा। इसकी बात करते हैं, इसका थीटा क्या है बच्चा? नेगेटिव। तो थीटा जब नेगेटिव होता है तो tan theta पहली बात तो पॉजिटिव है, tan theta positive है यानी स्लोप पॉजिटिव है, और इसका स्लोप जब पॉजिटिव है यानी कि इसका स्लोप देता है वेलोसिटी, यानी कि जो वीटी हम ग्राफ बनाएंगे वो हमेशा पॉजिटिव हमें मिलने वाला है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब ये tan theta क्या है? हमेशा कांस्टेंट है। क्या है बच्चे? कांस्टेंट है, क्योंकि इसका थीटा हर जगह सेम है। तो जब थीटा सेम है तो tan theta same है, और tan theta same है यानी स्लोप सेम है, यानी कि हाँ वेलोसिटी सेम है। वेलोसिटी सेम यानी कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी कांस्टेंट है और वेलोसिटी पॉजिटिव है, यानी कि ऊपर से शुरू होगी और ये धूम ताना आगे बढ़ जाएगी। अब हमने वीटी ग्राफ तो बना लिया बच्चू, लेकिन वीटी ग्राफ बनाने के साथ एक दिक्कत ये आ गई कि एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ बनाना, और उसका मैंने पेज बनाया ही नहीं, तो मास्टर साहब ने तुम्हारे बना लिया। अब वीटी ग्राफ तुम्हारा वहां बन के वैसा तैयार है, तो वीटी ग्राफ की स्लोप जो है वो जीरो है, काहे कि थीटा जीरो है, tan theta zero zero. जब इसका स्लोपवे नहीं है तो वीटी ग्राफ का स्लोपवा जो है वो ए देता है एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन में नहीं है तो एक्सेलरेशन जो है वो टाइम के साथ जीरो रहेगा, यानी कि नॉन एक्सेलरेटेड मोशन की ग्राफ है ये। यही तीन पॉइंट आपकी जिंदगी बनाएंगे इस टॉपिक के अंदर, समझ रहे हो? नोट करो, एक दो तीन। जब एटी ग्राफ ऐसा हो तो वीटी ग्राफ ऐसा होगा, वीटी ग्राफ ऐसा हो तो एक्सटी ग्राफ ऐसा होगा। और आप अपनी भाषा में अगर 10 साल के बाद भी इस पन्ने को खोलो और कंफ्यूज नहीं होना चाहते हो तो थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देना कि काहे इसका ऐसा बना, काहे इसका ऐसा बना, समझ रहे हो? चलो नोट करो। धूम धूम दा धूम धूम दा। और ऊ वाला बतिया तो तुम्हें पता ही होगा मेरा बच्चा, तो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था area of VT curve gives या वीटी ग्राफ गिव्स, क्या गिव्स? गिव्स पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट।
ये बात हमने ऐसा ही हवाबाजी में लिखवा दी, तो ये नोट कर लियो। अब इस पर थोड़ा थोड़ा क्या, अब सवाल ही करना है, इस टॉपिक को खत्म करो और तुम्हारा पहला चैप्टर खत्म होने वाला आज यार 1-D Motion का। <laughs> मैंने भी खत्म की साथ में। चलो हो गया, आगे बढ़े। मिटाता हूँ, मिटाऊंगा तब जब पहला सवाल दे दूंगा, ताकि तुम बैठे ना रहो ऐसे। वेलोसिटी की डंडी, टाइम की डंडी, टी वन टी टू, ये हमारा डेटा दिया गया है, टी इक्वल टू जीरो ये है, ठीक बच्चा। इससे आपको बनानी है ए टी ग्राफ और एक्स टी ग्राफ। ये दो ग्राफ मुझे जरा बनाकर दिखाओ आप। तब तक मैं उधर वाली क्लीन करता हूँ बोर्ड। ग्राफ वन को ग्राफ टू में बदलना ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ कहलाता है। इस पे सवाल ऐसे ही पूछे जाते हैं, डिट्टो ऐसे पूछा जाता है, सेम टू सेम। क्वेश्चन में एक ग्राफ बनाया होगा और पूछेगा कि मेक this graph, तो this graph बनाने के लिए आप this graph कर दोगे। V T, X T, A T mainly transform होते हैं, और मैं तुम्हें गारंटी देता हूँ इसके अलावा तुमसे पूछेगा ही नहीं कुछ, इन्हीं तीनों को आगे पीछे करेगा। आजा आजा, सुडोकू खेला है कभी बचपन में? सुडोकू वो एक पेपर में आता था जिसमें ऐसे होता था, तो मैं एक सुडोकू बना देता हूँ तुम्हारे लिए जो हेल्प करेगी तुम्हारे। इसे अपने हाथों पे टैटू करवा लो, ठीक है। सुप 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 शुई, ये कितने आ गया, इधर आओ, शुई शुई शुई, एक्स, ये सारे नीचे वाले टी एक्सिस ही हैं, T T T, V acceleration, X V acceleration, X V acceleration. जब एक्स ग्राफ ऊपर की तरफ होगा, वी ऐसे होगा, एक्सेलरेशन ऐसे, एक्स नीचे नीचे शुई, इधर इधर, तो ये एटी ग्राफ जीरो पे जाएगा। इसी के माध्यम से आपकी पूरी ज़िंदगी चलेगी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ में। क्या मेरे बच्चे से ये वाला सवाल हुआ? हुआ। कैसे हुआ? एटी ग्राफ बनाते हैं, ए टी ग्राफ, ये कौन सी ग्राफ है बच्चुआ? V T graph. तो देखो वी टी पहले यहाँ तक टी वन तक सीधी रेखा है, तो वी टी में जब सीधी रेखा होती है तो ए कैसी होती है? ए लेटी रेखा होती है, यानी कि जीरो से टी वन तक बच्चू लेटी रेखा हमने बना दी।
हाँ मास्टर साहब लेटी रेखा तो बना दी। अब टी वन से टी टू जो वी टी ग्राफ है बच्चू, वो लेटी रेखा है। तो सर जब वी टी लेट जाती है तो ए टी ज़ीरो हो जाती है। तो मैंने बोला अच्छा ज़ीरो हो गई? हाँ सर, कहाँ तक ज़ीरो होगी बच्चू? टी टू तक। उसके बाद क्या है? उसके बाद जो टी टू है वो सीधी रेखा है, लेकिन उल्टी दिशा में सीधी रेखा है सर। तो वी टी जब ग्राफ उल्टी दिशा में सीधी रेखा होती है तो एक्सेलरेशन नेगेटिव डायरेक्शन में हो जाती है। नेगेटिव डायरेक्शन नहीं बे, नेगेटिव मैग्नीट्यूड में, मतलब कि ये ऐसे आएगी और यहाँ से ऐसे जाएगी, कहाँ तक? टी टाइम तक। तो टी टाइम तक जा रही है। आगे बढ़ते हैं, एक्स टी ग्राफ की हम बात करते हैं। X T graph, X T graph कैसे बनेगा? एक्स टी, वी टी अगर सीधे ऊपर की तरफ जा रही है तो एक्स होती है ऐसे ऊपर की तरफ स्माइल करते हुए, एक्स ऊपर की तरफ स्माइल करते हुए। कब तक स्माइल करेगा? टी वन टाइम तक ये स्माइल करेगा ऊपर की तरफ। अब जब वी सीधे लेट जाती है, वी सीधे लेट जाती है, वी सीधे लेट जाती है, तो एक्स जो है वो सीधी टेढ़ी भागती है, यानी कि एक्स को ऐसे भागना पड़ा। कब तक मास्टर साहब? टी टू तक बच्चा जी। उसके बाद जब वी नीचे की तरफ आना चालू होती है तो वी जब नीचे, नीचे की तरफ कहाँ आ रही है अभी? हाँ यहाँ आ रही है। नीचे की तरफ जब वी चालू होती है तो एक्स उदास हो जाता है, यानी कि एक्स उदास हो गया, मतलब उदास ऐसे नहीं, थोड़ा सा और प्रॉपर ऐसे उदास होगा। ए भाई बन जा यार, ऐसे उदास होगा। कब तक सर? इसको आगे बढ़ाओ और इसको बोलो कि सर टी तक ये उदास रहेगा सर। ये हो गया कौन सा? पोजीशन टाइम ग्राफ, जिसको हम डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ भी कहते हैं। ठीक है, तो बढ़िया है, हमने ट्रांसफॉर्म करना सीख लिया। ये एक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन है। अब सीरियस बातें करते हैं, वो भी सीरियस ही थी। वीटी कर्व, वीटी कर्व का एक्स टी कर्व और ए टी कर्व। ठीक, अगली सवाल करोगे? कर लो। मैं तुम्हें देखो मूर्ख बनाता हूं। ये एक्स है, ये टी है, जूम जूम जूम, इसका बना पाओगे वी टी और ए टी? मूर्ख बना दी, मूर्ख नहीं बनाया तुमने तो पकड़ ही लिया होगा कि सर ये एक्स टी है, यही तो आपने दे दिया, इसका वी टी ए टी सामने बनाया। कूल बनने की कोशिश कर रहा था यार। <laughs> अब तुम्हें स्मार्ट बनाता हूं। वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे दिया, इसका नाम दे दिया हमने टी टू वन, नहीं टी टू वन नहीं टी वन, इसका नाम दे दिया टी टू, इसको मिटाया, आगे बढ़ाया, इसका नाम दे दिया टी थ्री, और इस एक्सिस का नाम दे दिया टी। और आपसे कहा हमने कि बच्चों पहले तो बनाइए अपना वीटी ग्राफ, तो दिया है घोंचूलाल, एटी ग्राफ, और दूसरा बनाइए X T graph. AT graph और एक्स टी ग्राफ बनाएगा जब मेरा बच्चा तो चॉकलेट पाएगा मेरा बच्चा। कैसे सर, कैसे दोगे चॉकलेट? जब तुम सिलेक्ट होके मेरे लिए दो केजी मिठाई लेकर आओगे तो मैं तुम्हारे लिए एक एल्पेनलीबे की चॉकलेट दूंगा तुम्हें, खुश हो जाना। चलो बन रही तुमसे, मेहनत करना बच्चा, बहुत एफर्ट लगता है तुम्हारे लिए काम करने में, मेहनत करना। मैं खुश होता हूँ एफर्ट की, मैं रो नहीं रहा कि मुझे एफर्ट लग रहा है, मैं खुश होता हूँ। और तुम्हें भी खुशी के साथ काम करना है, बहुत काम करना है, या तो छोड़ दो। मतलब अगर मैं पचास साठ के बाद जब ब्लॉगिंग या फिर रील्स वील्स पे नाचूंगा ना, तो फिर देखने आना मुझे। अभी थोड़ा पढ़ा रहा हूं तो अभी जो बच्चे सीरियस हैं ना उन्हें पढ़ा लेता हूं, उनके लिए कंटेंट बना देता हूं। तुम्हारे लिए मैं बनाऊंगा, प्रॉमिस करता हूं, अगर पढ़ने का मन नहीं है तो बनाऊंगा। मैं पचास साल का जब हो जाऊंगा तो मैं पतली कमरिया पे रील्स बनाऊंगा, और तब मुझे प्लीज़ देखने आना। उस टाइम मैं तुम्हें ज़रूर एंटरटेन करूंगा। आज मैं नहीं कर सकता। आज मुझे जब मेरे अंदर ऊर्जा है तो मैं देश का भविष्य बनाना चाहता हूं, बर्बाद नहीं कर सकता मैं। तो तुम्हें मैं ऐसा नहीं कह रहा कि तुम पढ़ो मेरे से, एह, तुम तो मेरे सबसे प्यारे दोस्त हो, तुम्हें भी मैं एंटरटेन करूंगा, थोड़ा सीखने दो। अभी मुझे फिजिक्स आती है तो मैं फिजिक्स दे रहा हूं देश के निर्माण करने वाले बच्चों को। जिस दिन रील्स पे नाचना आ गया नाचेंगे, और उसमें भी बेस्ट करेंगे, उसमें भी एफर्ट लगाऊंगा, उसमें भी दिन के तीन सौ रील्स तो जाएंगे ही जाएंगे। पचास तक अगर मैं रहा तो अभी ये कर लेते हैं। पढ़ना है तो पूरी हंड्रेड परसेंट दे दो, मतलब पढ़ना है तो हद कर दो, नहीं तो मामला रद्द कर दो, छड़ाओ, नहीं पढ़ना। और इस बातों के बीच तुम तो भूल ही गए कि ये भी मैंने दे रखा है पीछे। अबे बना यार, चलो हो गया सॉल्व। सरल सी बात है। अब तुम्हें मैंने जब ये जादुई यंत्र दे दिया है तो इस यंत्र के माध्यम से आप लगाओ ना बच्चा। कौन सा ग्राफ पहले बनाना है मास्टर साहब? एटी ग्राफ। एटी ग्राफ बनाते हैं मास्टर साहब। वीटी ग्राफ जब सीधे लेटी होती है बच्चा, वीटी ग्राफ जब सीधे लेटी होती है तो एटी ग्राफ जीरो पे पहुंच जाती है। ठीक है सर, जीरो पे हमने पहुंचाया, कब तक जीरो पे रहेगी सर? टी वन तक जीरो पे रहेगी बच्चू। उसके बाद जब टी वन, नीचे की तरफ आनी चालू होती है, सॉरी वी टी ग्राफ नीचे की तरफ आनी चालू होती है, तो एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ नीचे की तरफ कांस्टेंट हो जाती है। ये हमारे मुंह में छिपकली की पूंछ कहाँ से आ गई? कांस्टेंट हो जाती है तो कांस्टेंट हो गई, फिर नीचे कांस्टेंट जाती जा रही है तो आगे बढ़ती जाएगी, पिप पिप पिप, कहाँ? टी टू और टी थ्री। नोट करो इसे, मैं एक सेकंड देख लेता हूँ कैमरे में तुम्हारी मेरी शक्ल आ रही है या नहीं। अरे ये मैं तो बड़ा सुंदर दिख रहा हूँ यार। <laughs> चलो एक्स टी ग्राफ की बात करते हैं। इस लेक्चर के बाद सिर्फ ये यंत्र याद रखोगे, आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ की, आप नहीं कोई आपको मूर्ख बना पाएगा। एक्स टी ग्राफ बनाते हैं, जब वेलोसिटी टाइम ग्राफ लेटा होता है तो एक्स टी डायरेक्ट ऊपर उठता है ऐसे, कहाँ तक? टी वन तक। उसके बाद जब ये डाउन जाता है तो यहाँ तक के लिए ग्राफ जो है वो ऐसा बनेगा, और फिर नेगेटिव आने के लिए मैंने बोला था कि ये ऐसे घूम जाएगा, घूमा तो ये आपका हो गया एक्स टी ग्राफ। समझ में आया? आया तो लिखिए ना, वो आप लिख लिए थे तो रुकिए, फिर मिटाते हैं, फिर पढ़ाएंगे आगे। हो गया तो हो गया तो मुस्कुराइए थोड़ा। चलिए मिटाते हैं। मुश्किल तब आ जाती है बच्चे जब ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ का अगर ये सवाल आ गया मेंस में, जनरली यही पूछते हैं तो बन जाते हैं बच्चों से जिन्होंने पढ़ाई की है। क्योंकि मुश्किल तब आती है जब लैंग्वेज के फॉर्म में सवाल दी जाती है और उस सवाल को सॉल्व करने का जो आसान तरीका है वो ग्राफ के माध्यम से ही होकर के गुजरता है, लेकिन बच्चा उसमें फालतू की चीज़ें लगाता है। सर कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूँ कि जब लैंग्वेज की फॉर्म में कुछ सवाल दिए होते हैं उनके सॉल्व करने का एक तरीका ग्राफ भी होता है, ठीक। और जब ग्राफ भी तरीका होता है तो हम उस सवाल को ग्राफ से ही सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। किस तरीके के सवाल सर? जो सवाल तुम्हें टफ लगे ना उसको आसान तरीका सॉल्व करने का होता है ग्राफ। हाँ, मतलब सारे सवाल को ग्राफ से सॉल्व करते हैं, हाँ सारे सवाल को ग्राफ से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन तुम्हें जहां पे अगर एक्स बराबर U T plus half A T ये सब लगा के सॉल्व हो तो उससे सॉल्व करने की कोशिश करना, जहां पे फंसो वहां पे तुम डायरेक्ट ग्राफ बनाने की कोशिश करना, तुम्हें दिखने लगेंगी चीज़ें। जैसे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ का तो बेसिक चीज़ ये थी, मैं ना लेक्चर के आगे के हिस्सों में तुमसे कुछ ऐसे लैंग्वेज वाले सवाल लिखवा रहा हूं जिसको सॉल्व करना है ग्राफिकल मेथड से, और वो तुम्हें सीखनी है, तुम्हें फील आएगी, उसमें कैलकुलेशंस ज़्यादा है और मैं चाहूँ तो उस कैलकुलेशन को आसान कर सकता हूँ आसान आसान आंकड़े लेकर के, बट मैं चाहता नहीं हूँ, क्योंकि तुम जितने ज़्यादा मैथमेटिकल कैलकुलेशन करोगे ना अभी इस मोमेंट पे, तुम्हारे जो ब्रेन के सेल्स हैं वो ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएंगे खिचपिच के साथ, क्योंकि ये ग्राफ बच्चों को खिचपिच लगता है, जबकि कोई भी नई इन्वेंशन होती है चीज़ों को आसान करने के लिए होती है। कार को हटा करके बैलगाड़ी का इन्वेंशन कभी नहीं होता, तो बैलगाड़ी के बाद कार आई है तो चीज़ें आसान करने को, तो ग्राफ जब आई है बच्चा तो चीज़ें आसान करने को आई है। अब वो ग्राफ का यूज करना आना चाहिए। सर बातें बड़ी बनाते हो आप, सिलेक्ट यही बातें कराती है, पढ़ाने के लिए है ना, बहुत पढ़ा रहे हैं, बहुत। Hashtag IITJEE physics search करके देखो, पाँच लाख चैनल आ जाएंगे। क्या कर रहे हो, पढ़ा तो रहे हैं, पाँच लाख <laughs> सीट भी नहीं है। पढ़ाने से सिलेक्शन होता ना <laughs> तो हर पीएचडी इन फिजिक्स के बच्चे आईआईटीएन होते, होते नहीं है। इसमें तुम्हें आईआईटी की प्रिपरेशन में फिजिक्स नहीं सिखानी होती, आईआईटी की प्रिपरेशन में वो फिजिक्स सिखानी होती है जो एग्जाम में काम आए। क्योंकि मुझे पता, क्योंकि मैं ग्रेज-, जो ग्रेजुएशन करते हैं फिजिक्स में उन्हें भी पढ़ाता हूँ, उन्हें भी बताता हूँ चीज़ें कि कैसे करनी है, लेकिन उनके फिजिक्स पढ़ाने और तुम्हें फिजिक्स पढ़ाने में फ़र्क है। कैसे सर? मोबाइल फ़ोन है, ठीक है, मोबाइल फ़ोन से तुम्हें फोटोग्राफी करनी है, ओके। तो अगर मैं फोटोग्राफर को जब मोबाइल फ़ोन की फंक्शन सिखाऊंगा ना बच्चे, तो मैं ये नहीं सिखाऊंगा कैमरा कैसे काम करता है क्या करता है, मैं बोलूंगा कि इसको ऐसे क्लिक करो, कैमरा खुलेगा, खिंच करो, फोटो खिंच जाएगी। लेकिन जब मैं एक मोबाइल मैन्युफैक्चरर को बताऊंगा तो बताऊंगा कि मोबाइल कैसे बनता है, कैमरा कैसे होते हैं, ठीक है। तो तुम इंजीनियरिंग में जा रहे हो, फिजिक्स बहुत इंटरेस्टिंग है, इंजीनियरिंग में जाके बहुत पढ़ोगे, लेकिन मैं तुम्हें बताऊंगा फिजिक्स का इस्तेमाल कैसे करते हैं। लेकिन बच्चे भावनात्मक उस वक्त हो जाते हैं जब उन्हें कुछ कूल कूल बातें बताई जाती है कि फिजिक्स कैसे आई है, इवॉल्व हुई है। ये बातें मैं भी करता हूँ, इंटरेस्ट के लिए मैं बिल्कुल करता हूँ, लेकिन मैं हद से ज़्यादा नहीं करता, क्योंकि मेरे लिए तुम्हारा सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। मैं दुनिया का फिजिक्स बता दूँ, और ऐसी बात तो है नहीं कि मुझे आती है नहीं। अगर एक झलक देखना है तो मेरा ही खुद का चैनल है ग्रैड फिजिक्स, उस पर चले जाओ, उसकी फिजिक्स बिल्कुल अलग दिखेगी तुझे। तो ऐसा तो है नहीं मुझे आता नहीं, मैंने जानबूझ के खुद को रोक रखा है तेरी भलाई के लिए, मूर्ख मत बन जाना, समझ रहे हो? तुम्हें फिजिक्स नहीं सीखनी, तुम्हें फिजिक्स का इस्तेमाल सीखना है डायरेक्ट। और तुम्हें भावना, मतलब मैं सब ऑनलाइन की यही तो नुकसान है ना, ऑफलाइन में होता है कि मैं कमरा बंद करता, रस्सी से हाथ पैर बांधता और तेरे फिजिक्स जो सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है वो पढ़ाता। मुश्किल तब हो जाती है जब बच्चे को यूट्यूब में मैं कैमरे से हाथ डाल के तेरा गर्दन पकड़ के नहीं बिठा सकता, और नुकसान बच्चे का होता है, मेरा क्या होगा, क्योंकि मेरे पास तो सिलेक्ट हो जा रहे बच्चे, तो मैं तो पोस्टर्स में उनके नाम छाप दूंगा, नुकसान तेरा हो जाएगा बच्चा।
जो मैं कह रहा हूं ना, तुम आंख बंद करके फॉलो करते जाओ, आंख बंद करके, तुम अपना दिमाग लगाओ ही मत। तुम्हारे पास दिमाग होती तो तुम आईआईटीएन होते, तुम नहीं हो। सर आपके पास भी होती तो आप भी होते। <laughs> मेरे पास उस वक्त नहीं थी जब मुझे बनना चाहिए था, और मैंने सेम गलती करी है। और ये गलती आज मेरे लिए अच्छी है क्योंकि उसी ने मुझे फिजिक्स में इंटरेस्ट डाला और मैं फिर फिजिक्स के फील्ड में आया। अब तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें फिजिक्स में जाना है या आईआईटीएन का टी शर्ट चाहिए जिस पे पीछे टी शर्ट पहन के गांव में निकलो तो लोगों को लगे। मैं अपने जीवन का सबसे बड़ा रिग्रेट बताऊं, मैं आईआईटीएन नहीं हूं, ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा रिग्रेट है। लाख अच्छा पढ़ा लूं, मुझे प्रूफ करना पड़ता है कि मैं अच्छा पढ़ाता हूं इसलिए मेरे पास, और मैं आईआईटीएन होता तो मैं बताता कि मैं आईआईटीएन हूं, फिर मैं कचड़ा पढ़ा देता ना, तुम रुकते। सर तो ये तो अच्छी बात है ना कि आप अच्छा पढ़ा करके बच्चे को बुलाते हो। बच्चा, बेईमानों के समाज में ईमानदार होना महापाप है। तो जब दुनिया में बच्चे आईआईटी का टैग देख के जा रहे हैं, जाने दो, तुम शेर मेरे लगे रहना विश्वास के साथ, मेरे पास बंधे रहो, सिलेक्शन तुम्हारा ही होगा क्योंकि मैं जान लगाता हूं। जितना कंटेंट मैं डिलीवर करने की कोशिश करता हूं यूट्यूब के ऊपर नहीं होता। बहुत मुश्किल है ये करना, बहुत बहुत लोग कर रहे हैं, लेकिन बहुत ही ज्यादा लोग नहीं कर रहे हैं, तो मुश्किल होता है। सवाल देता हूं, ये सवाल एज अ कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान में रखना है। सवाल क्या है मास्टर साहब? सवाल है, कल्पना शक्ति इस सवाल में बहुत काम आएगी। सवाल है कि एक कोई जगह है, ए नाम दे दिया, ठीक, दूसरी कोई जगह है जिसका नाम हमने बी दे दिया, ठीक, ए से बी के बीच की कुछ दूरी है, ठीक, ए पर एक गाड़ी रुकी हुई थी, ठीक, वो अल्फा एक्सेलरेशन से चलना चालू होती है, ठीक, कुछ समय तक वो अल्फा एक्सेलरेशन से चलती है, कुछ समय के बाद वो बीटा रिटार्डेशन से रिटार्ड होने लगती है, यानी कि डी एक्सेलरेशन होने लगता है, ठीक, बीटा से डी रिटार्ड होते होते वो एक समय पे जाकर के रुक जाती है। कहाँ रुकती है? बी पे रुकती है, यानी कि दूसरा जगह जो हमने कल्पना में करी थी उस पे रुकती है। ए पे रुकी थी, बी पे रुक जाती है। ए से अल्फा एक्सेलरेशन से शुरू हुई, फिर कुछ देर के बाद बीटा रिटार्डेशन से धीमे होने लगी और फिर रुक जाती है। इस कल्पना पे हम एक सवाल आपके सामने प्रदर्शित करने वाले हैं। उस सवाल को सॉल्व करते हुए आप बहुत चीजें सीख जाओगे। सवाल यह है कि अ ट्रेन, नोट करो मेरे साथ, a train starts फ्रॉम, और इसके बाद मैं तुमसे आई एरोडोव का एक सवाल करा दूंगा, इस कॉन्सेप्ट से बहुत आसान हो जाएगा। A train starts from A at constant acceleration, मैं तेरे बिना जिंदा ही नहीं रह पाऊंगा यार, मतलब अगर तुम नहीं होते ना तो मैं जिन-, जिंदा नहीं रह पाता। एक्सेलरेशन अल्फा, ठीक। After some time, time it starts retarding, retarding मतलब पता है ना, negative acceleration, retarding at constant acceleration beta, ठीक है, and comes to rest, and comes finally at rest, ठीक है। आपसे तीन चीजें पूछी जाएंगी। पहला है फाइंड मैक्सिमम वेलोसिटी अटेंड, ठीक। दूसरा है find distance between A and B, B लिखा मैंने कहीं पे, after some time start retarding and comes finally at rest at B, B पे आकर के वो रुक जाता है। ए एंड बी के बीच डिस्टेंस फाइंड करना है एंड फाइंड एवरेज वेलोसिटी या स्पीड, एक ही होगा क्योंकि सीधी रेखा में जा रही है। ये क्या मैंने लिख दिया वेलो स्पीड, <laughs> वेलोसिटी स्पीड मिला दिया मैंने, वेलोसिटी स्पीड। सॉल्व करियो इसको आप बहुत आसान, अ, आसान में करो, बहुत मुश्किल तरीके से न्यूटन्स इक्वेशन ऑफ मोशन लगा करके सॉल्व कर सकते हो। करने की गलती कभी मत कर देना, इसको ग्राफ से ही सॉल्व करोगे बड़ी आसानी से सॉल्व होगा। ट्राई करवाऊं? <clears throat> ग्राफ बनाते हैं। ये है वेलोसिटी की एक्सिस, ये है टाइम की एक्सिस। कांस्टेंट एक्सेलरेशन अल्फा से पॉइंट ए से कोई चीज़ शुरू होती है, तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन अल्फा है यानी कि वीटी ग्राफ जो है वो सीधा जाएगा, तभी तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन कह पाएंगे। कुछ देर के बाद रिटार्डेशन चालू होता है, रिटार्डेशन यानी कि ये स्लोप नीचे आएगा, यानी कि हमने ग्राफ बना दिया। और जब ग्राफ बनाया तो सॉल्व हो गया आपका मैथ, मैथ बोल रहा हूँ फिजिक्स, ठीक है। इसका जो थीटा थी, इसकी जो स्लोप है वो क्या होगी बच्चा, अल्फा, इसका स्लोप क्या होगा, बीटा, तभी तो वीटी ग्राफ का स्लोप क्या देता है, एक्सेलरेशन। तो इसका स्लोप अल्फा है यानी कि इसका एक्सेलरेशन अल्फा है, इसका स्लोप बीटा है तो स्लोप बीटा है, ठीक। ये जो पीक वैल्यू है यही आपका वी मैक्स है, दिख रहा है सबसे ऊपर तो वेलोसिटी यही है ना बच्चे, वी मैक्स है।
मान लो कि इसको टोटल होने में टाइम लगा, टाइम टी, ठीक, तो ये कब तक एक्सेलरेटेड मोशन में रही मेरे बच्चों? टी वन में माट साहब। मैंने बोला ठीक है मेरा बच्चा साहब। रिटार्डेशन में कब तक रही? टी टू टाइम तक। ये मैंने टर्मिनोलॉजीज लिख ली है, ठीक है। ये जो लंबाई है ये है भी मैक्स के बराबर है ना, इतना लंबा तो ये ये भी मैक्स के बराबर होगा। ये मान लो थीटा थी, तो tan theta क्या है? tan theta है अल्फा, क्योंकि स्लोप है अल्फा। तो tan theta की वैल्यू क्या होती है बच्चा हमारे? परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेन्यूज। औ का माट साहब, <laughs> tan theta perpendicular upon base, tan theta. Tan theta क्या है बच्चा? अल्फा। परपेंडिकुलर कौन सी है? ये वाली लाइन, इसकी वैल्यू कितनी है? मैक्सिमम वेलोसिटी के बराबर। बेस क्या है माट साहब? बेस है टी वन, हाँ जी टी वन है, यानी कि यहां से वी मैक्स की जो वैल्यू आती है बच्चा वो अल्फा टी वन आती है। हाँ माट साहब आती है। इस तरफ से निकालें तो बीटा की वैल्यू क्या होगी बच्चों? V max perpendicular upon base क्या है बच्चों? टी टू, यानी कि यहां से वी मैक्स की वैल्यू क्या आती है? Beta T two. अब यहां से हम अल्फा अपॉन बीटा का रेशियो निकालते हैं, अल्फा अपॉन बीटा का रेशियो निकालेंगे तो T two upon T one. ये आपका एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन जो भी कहो आ गया, आ गया तो आ गया, अच्छा आया, इसका इस्तेमाल किया जाएगा भविष्य में हमारे द्वारा। दूसरी बात कि यहाँ से देख सकते हैं कि टी वन इतना है, टी टू इतना है, पूरा टी वन है, तो इससे हमें कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि T one plus T two बराबर T. Total time, total time आपको सवाल में दिया होगा, मान लो कि टोटल टाइम टी लगा हमारे लिए, टी दिया है, टोटल टाइम टी। अब इससे हम क्या करते हैं, इससे हम टी टू की वैल्यू निकालते हैं और उसमें पुट करते हैं। तो टी टू की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो हम क्या निकाल पाएंगे, टी टू की वैल्यू हो जाएगी अल्फा बटा बीटा इंटू टी वन। इसको यहाँ उठा के पुट करो, किसकी वैल्यू पुट करेंगे, टी टू की वैल्यू पुट करेंगे, टी वन अल्फा बटा बीटा टी वन बराबर टी, हमने पुट कर दिया। जैसे हमने पुट किया तो इसमें से हमने कॉमन ले लिया, कॉमन लिया तो हमारा अल्फा बीटा बीटा और वन अंदर कॉमन आ गया, ये आ गया टी। तो हमने टी जब कॉमन निकाला तो अंदर आ गया टी वन बीटा एलसीएम। थारे मास्टर की जो कैलकुलेशन है वो बहुत ख़राब है बच्चों, तो हम एक एक लाइन करते हैं, तुम भी ध्यान दो, जो तेज बच्चे हैं वो बोर हो जाते हैं कैलकुलेशन देख के, तो तुम बोर नहीं होना, ध्यान से देखना। बीटा गुना कहाँ से लिख रहा हूँ मास्टर, अल्फा बराबर टी, यानी कि टी वन की वैल्यू क्या हो गई, beta T upon alpha plus beta, beta T upon alpha plus beta, वो मैं उधर इधर उठा के लिख ले रहा हूँ, ठीक है। यानी टी वन की वैल्यू क्या हो गई बच्चे, बीटा टी, और ये टोटल टाइम है sir, beta T upon alpha plus beta. तो टी टू की वैल्यू इसी तरीके से निकालोगे तो क्या आ जाएगी, alpha T sir upon alpha plus beta. ठीक है, अच्छे, ठीक है, अच्छे। अब हमने पूछी थी आपसे बतिया एक बताई थी कि एरिया अंडर वीटी कर्व जो है वो हमें क्या देता है, हमें देता है वी मैक्स की वैल्यू। है, वी मैक्स की वैल्यू कहाँ से देगा, वी मैक्स की वैल्यू वो नहीं देगा ना, वी मैक्स की वैल्यू ई वाला देगा। तो हम टी वन की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो वी मैक्स की value area under velocity time curve जो है वो पोजीशन डिस्प्लेसमेंट देता है। वी मैक्स की वैल्यू हम अल्फा टी वन में टी वन की वैल्यू पुट करके निकालेंगे। अल्फा टी वन की वैल्यू निकालते हैं तो टी वन की वैल्यू हो जाएगी B T upon alpha plus beta. तो बी टी बीटा हो गया इसमें, alpha B T alpha plus beta, V max की वैल्यू। तो पहला हमारा सॉल्व हो गया। और ये प्रॉब्लम, ये जो एक्सप्रेशन है ना बच्चे, इसको आपको दिमाग में याद रखना है। Alpha beta time total upon alpha plus beta, ये हमेशा लगा सकते हो। कब लगा सकते हो? ऐसा सिचुएशन जब एक रेस्ट से गाड़ी स्टार्ट होती है, एक्सेलरेट होती है, फिर रुकती उकती नहीं है, चलती वलती भी नहीं है, तुरंत रिटार्ड होने लगती है, फिर रुक जाती है। रुकी, एक्सेलरेट, रिटार्ड, रुकी, रुकी, एक्सेलरेट, रिटार्ड, रुकी। इस कंडीशन में आप वी मैक्स की वैल्यू इस झट से इसको लगा दो, आंसर आएगा। और सारा खेल स्पीड का है बच्चा, तो स्पीड बनाना है तुझे, वी मैक्स। उसके बाद हम करते हैं distance between A and B. अब हमारा एरिया का काम आएगा। Distance between A and B की बात करते हैं तो area under V T curve gives distance, तो हम एरिया निकाल लेते हैं उसका। टोटल बेस की वैल्यू कितनी है, टाइम टी के बराबर। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, वो ट्रायंगल है ना बच्चों, तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, हाफ इंटू बेस, बेस कितनी है टी और हाइट कितनी है वी मैक्स। तो वी मैक्स टी बटा टू, और वी मैक्स हमने यहाँ से निकाली है तो हम इसको पुट कर देते हैं वी मैक्स की वैल्यू अल्फा बीटा टी, और इसका टी मिलकर के टी स्क्वायर बना देगा upon two into alpha plus beta. तो हमने distance between A and B भी निकाल डाली। उसके बाद बात करते हैं find average velocity. Average velocity क्या होती है बच्चे? एवरेज वेलोसिटी होती है total distance upon total time. Total distance हमारी कितनी है, ये हमारी टोटल डिस्टेंस आई। टोटल डिस्टेंस कितनी है, इसको पुट करने के बाद ऊपर पुट करते हैं, फिर वी मैक्स पुट कर देंगे, तो V max into time upon two, और चेंज इन टाइम कितनी है बच्चे, टोटल टाइम टी, तो टी से टी कैंसिल। ओह माट साहब, वी एवरेज वी मैक्स के बटा दो आएगी। अरे हाँ बच्चों, बेझिझक लगाओ, जब ऐसा सिचुएशन हो, रुका, एक्सेलरेट, रिटार्ड, रुका, तो वी मैक्स बटा टू बेझिझक लगाओ। कैलकुलेशन करोगे देर होगी, समय बचा लेना इससे, ठीक है। तो ये सिचुएशन याद रखना, नोट करो इसको। हमने तीनों चीजें निकाल डाली, कर लिया, मिटाऊं, मिटाता हूं कपड़े। चंदा मामा से, ध्यान में रखना बच्चे, और हर लेक्चर के बाद ना आप शॉर्ट नोट्स बनाते जाना, क्योंकि उससे रिवीजन करना इंपॉर्टेंट होता है। मैं ना कल ही, मेरी एक दोस्त है, डॉक्टर है, डॉक्टर मतलब एमबीबीएस कर रही है, मैंने उससे पूछा कि तेरी तैयारी में सबसे इंपॉर्टेंट पहलू क्या रहा जो तूने फॉलो करा जिससे तू एमबीबीएस में सेलेक्ट हो गई। उसने बस एक ही चीज बोली कि मैंने मल्टीपल रिसोर्सेस को यूज नहीं किया, मैंने मिनिमम रिसोर्स को यूज किया और मल्टीपल रिवीजन करे। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना ही नहीं होता। जिस दिन तुमने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना चालू कर दिया उस दिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाओगे। ये आईआईटी का एग्जाम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, इसमें ऑर्डिनरी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से करना होता है। तो ज्यादा हवा में नहीं जाना, शॉर्ट नोट्स बना ले, ठीक है। उसके बाद रिवीजन मल्टीपल करो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, लेक्चर्स देखो, बस। तो शॉर्ट नोट्स बनाते जाना, मल्टीपल रिवीजन करते रहना, ठीक है। और इस बात के चक्कर में मिटाना भूल गया। चांद छुपा बादल में। इरोडोव का सवाल कराता हूं। इरोडोव का सवाल जरा मैं उठा लूं, मैंने लिख रखी थी, तुम्हें करानी थी लैंग्वेज वाली। हाँ, सवाल है कि एक कोई ट्रेन है जो कि रेस्ट से शुरू होती है, मैं पूरा लैंग्वेज नहीं लिखूंगा, रेस्ट से शुरू होती है, ठीक। कुछ दूर के लिए वो एक्सेलरेट होती है पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से, ठीक। उसके बाद कुछ देर के लिए वो यूनिफॉर्म मोशन से चलती है, ठीक, उसके बाद वो रिटार्ड होना चालू होती है, मतलब कि निगेटिव एक्सेलरेशन चालू होता है, और उसकी भी वैल्यू क्या है, वही सेम पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। इस पूरे प्रोसेस में जो इसकी एवरेज वेलोसिटी है वो है बहत्तर, सेवेंटी टू किलोमीटर्स प्रति आवर। तुम्हारी सुविधा के लिए मैं इसे कर दूं, बहत्तर गुने पाँच बटा अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड, यही डेटा है ना सारा? हाँ पाँच, ठीक है, इसको काट दो, अट्ठारह चार बार में कट गया, चार बार में ही कटता है ना, हाँ बीस मीटर। मास्टर की मल्टीप्लिकेशन भी कमजोर है। <laughs> बीस मीटर प्रति सेकंड की एवरेज वेलोसिटी है। तो आपको बताना है कि उसने कितना टाइम तक यूनिफॉर्म मोशन में यात्रा करा, यानी कि find the time for which it moved with, with क्या, यूनिफॉर्म मोशन या यूनिफॉर्म वेलोसिटी, एक ही बतिया है। ये का इलू इलू हो गया वेलोसिटी, बस यही डेटा है, यश यही डेटा है। अंजन जन जन एक और डेटा है, हाँ एक और डेटा है ना, हाँ एक और डेटा है कि इस टोटल सियापे को होने में टाइम जो लगा है टोटल वो है पच्चीस सेकंड। इस टोटल कारनामे को होने में जो टाइम लगे से पच्चीस सेकंड लगा है। तो करिए, कल्पना शक्ति में इस सवाल को लाने की कोशिश करो कि एक ट्रेन जो है वो एक्सेलरेशन इतना से चल रही है, कुछ देर यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चलती है, फिर रिटार्ड होना चालू करती है, फाइनली रुक जाती है। रिटार्डेशन के बाद मैंने लिखा, हाँ फाइनली रेस्ट पे आ जाती है। इसके बाद एवरेज वेलोसिटी देने वाले ने दे दी है बहत्तर, सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर, यानी कि ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो आपसे पूछा गया कि कितने देर तक बाबू यूनिफॉर्म मोशन से चली, ई है सवाल आपका इरोडोव। कूल बनने के लिए इस किताब को सॉल्व करा जाता है या फिर सीखने के लिए सॉल्व करा जाता है, लेकिन आपको सीखना भी है नहीं, सीख के करो या फिक्स। तुम यार बड़ी बड़ी रॉकेट्स वॉकेट्स बनाना जाके, चलो ट्राई करते हैं। ग्राफिकल मेथड से ही ये सॉल्व होगा आसानी से, तुम ट्राई करके देख सकते हो अगर उस वाले मेथड से।
आ, लिखने वाले मेथड से, तो करके देखना नहीं होता, बहुत मुश्किल है, मुझसे नहीं हुआ। कांस्टेंट एक्सेलरेशन से बढ़ती है, कुछ दूर के बाद ये यूनिफॉर्म मोशन चलती है, फिर रिटार्ड होकर रेस्ट पे आ जाते। मान लो कि ये टी वन टाइम तक चला, टी वन टाइम तक ये एक्सेलरेट हुआ, टी टू टाइम तक ये यूनिफॉर्म मोशन से चला और टी थ्री टाइम तक ये रिटार्ड हुआ। लेकिन एक्सेलरेटेड मोशन और रिटार्डेड मोशन की जो एक्सेलरेशन है वो सेम है। पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट हो रहा था, पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से रिटार्ड हो रहा था। एक बात तुम्हें मैंने जब मोशन अंडर ग्रेविटी पढ़ा रहा तो मैंने बताया था कि पत्थर को मैंने नीचे से फेंका, ठीक है, तो एच मैक्स पे जाने में उसने दस सेकंड लगाया, ठीक है, तो एच मैक्स से नीचे आने में जमीन तक भी वो दस ही सेकंड लगाएगा, मैंने बताया था ना। तो वो क्यों दस सेकंड लगाता है? क्योंकि ऊपर जाते हुए एक्सेलरेशन सेम होती है, नीचे आते हुए एक्सेलरेशन सेम होती है, तो यानी टाइम सेम लगता है। तो जब एक्सेलरेशन का वैल्यू पाँच मीटर प्रति सेकंड है और रिटार्डेशन की वैल्यू पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, तो दोनों में लगने वाली जो टाइम है ना बच्चा वो सेम होगी, यानी कि इसकी भी जो वैल्यू है वो टी वन ही होगी। और टोटल जो टाइम लग रहा है वो क्या लग रहा है मास्टर साहब? पच्चीस मिनट बोल रहा हूँ मैं, सेकंड लग रहा है। तो टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी मेरा बच्चा? टी टू की वैल्यू हो जाएगी पच्चीस सेकंड में से टू टी वन घटा देंगे। टू टी वन कैसे sir? T one E, T one E, T two, two T one. तो टी टू की वैल्यू हमने ले आई। सर यहाँ पे वी मैक्स की वैल्यू बता दो आप, वी मैक्स की वैल्यू कैसे बताओगे? हमारा मेन जीवन का लक्ष्य क्या है? लक्ष्य है टी टू की वैल्यू निकालना। अब टी टू की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तब टी वन की वैल्यू हम निकालने में सक्षम होंगे। तो वी मैक्स की वैल्यू निकालो। इनिशियली ये स्टार्ट हो रहा था u equal to zero से, तो v बराबर u plus A T अगर लाएंगे तो v बराबर u तो जीरो था, एक्सेलरेशन कितना है पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और टाइम कितना है टी वन, तो v बराबर फाइव टी वन, या इसको हम ए टी वन से सॉल्व करते हैं। तो इसके जगह पे हमने ए टी वन रख दिया और बाद में हम एक्सेलरेशन की वैल्यू रख देंगे पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, क्योंकि दोनों में सेम है, तो सेम है तो है, ठीक। हम कोशिश करते हैं इसका एरिया निकालने की। इसका एरिया क्या होगा बच्चे? सबसे पहले इस ट्रायंगल का एरिया निकालते हैं, half into base into height. तो हाफ इंटू बेस क्या होगा बच्चा? बेस होगा टी वन और हाइट क्या होगा ए टी वन। ये ट्रायंगल का एरिया और इधर वाले इस ट्रायंगल का एरिया सेम होगा, तो इसमें हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा ए टी वन into T one, तो यानी A T square, A T square, ठीक है, ए टी वन का स्क्वायर, गॉट it. अब बीच वाले की एरिया निकालते हैं, तो बीच वाले का जब हम एरिया निकालेंगे तो हाइट हो गया ए टी वन और बेस हो गया टी टू, टी टू का मतलब twenty five minus two T one का होल स्क्वायर। ये एरिया क्या देगा बच्चा, एरिया हमें देगा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। दूसरी चीज़ हम बात करते हैं, हमें एवरेज वेलोसिटी दी गई है, एवरेज वेलोसिटी दी गई है तो हम टोटल डिस्प्लेसमेंट यहाँ से भी निकाल सकते हैं। वो क्या होता है, V average into total time. जब वी एवरेज की वैल्यू हमें दी गई है सेवेंटी टू, यानी कि ट्वेंटी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, स्क्वायर कहाँ से ट्वेंटी मीटर प्रति सेकंड, इसमें हम अगर पच्चीस से गुना करते हैं, क्योंकि पच्चीस सेकंड टोटल टाइम लगा है, तो पाँच सौ, पाँच सौ मीटर हमारा टोटल डिस्टेंस इसने ट्रेवल किया, और जो कि इससे ये आ रहा है, एक सेकंड, टोटल इससे आ रहा है। तो इसके सामने जिस पे हमने डिस्प्लेसमेंट बिठा रखा था उसके जगह पे हमने पाँच सौ बिठा दिया। अब इसमें हम क्या करते हैं कि ए की वैल्यू डालते हैं। ए की वैल्यू डालने से पहले थोड़ा सॉल्व सॉल्व कर लेते हैं। ए टी वन का स्क्वायर प्लस पच्चीस A T one minus two T one का स्क्वायर इक्वल टू पाँच सौ, ठीक। अब टू टी वन, यहाँ पे <clears throat> टू टी वन स्क्वायर नहीं, टू ए टी वन का स्क्वायर होना चाहिए। काम आठ सब आप भी कैलकुलेशन इतना मिस्टेक मैं कब सीखेगा, और ये मिस्टेक हटाना। माइनस टू ए टी में से ए टी जाएगा तो बचेगा ए टी स्क्वायर प्लस पच्चीस ए टी। अब इसमें हम ए की वैल्यू पाँच डाल देते हैं। मैं इधर आ जाता हूँ, इधर आकर के भी क्या करूँगा, कहाँ लिखूँ मैं, नीचे लिखूँगा। Five hundred equal to minus five T square plus पच्चीस इंटू फाइव इंटू टी। ये टी जो है ना, ये वन आते रह रहा है, वन सबस्क्रिप्ट में लिखते जाना। सब तरफ से पाँच उड़ाओ, सौ हो गया, minus T one square plus पच्चीस टी। अब इसको थोड़ा ढंग से क्वाड्रेटिक बना लेते हैं, तो टी वन माइनस पच्चीस टी प्लस सौ इक्वल टू जीरो। अब इससे आप क्वाड्रेटिक को सॉल्व करो, ये टी वन का स्क्वायर है, क्वाड्रेटिक को सॉल्व करो तो यहाँ पे लिखो टी वन स्क्वायर। मैं नीचे बैठ जाऊँ, बैठ, बैठ के नहीं लिखूंगा, बैठ के मास्टर को शोभा नहीं देता लिखना, <laughs> ऊपर मिटा रहा हूँ मैं, ये सवाल ही मिटा देता हूँ, अब सवाल लिख लिया होगा तूने, ठीक है। तो टी वन हो गया, टी वन माइनस बीस टी माइनस पाँच टी प्लस सौ इक्वल टू जीरो, ठीक है। ये मैंने बीच वाले टर्म को तोड़ दिया, टी वन कॉमन ले लिया, वन माइनस, अरे टी वन स्क्वायर है भाई, तो टी वन माइनस बीस माइनस पाँच टी माइनस बीस, टी वन माइनस पाँच टी वन माइनस बीस बराबर जीरो। यहाँ से टी की दो वैल्यू आई, एक आई पाँच, एक आई बीस, बट बीस नहीं हो सकती बाबू, काहे नहीं हो सकती सर? टी वन बीस है तो बीस इधर चला, बीस इधर चला, चालीस सेकंड तक ये एक्सेलरेटेड मोशन में ही चला होगा, जब तक टोटल सियापा ही पच्चीस सेकंड हुआ है, तो बीस तो नहीं होगी, बीस तुम चले जाओ कोपचे में। टी वन बराबर पाँच सेकंड इज वैलिड आंसर, तो टी वन अगर पाँच सेकंड वैलिड आंसर है तो इस टी टू की वैल्यू हमें निकालनी थी, क्योंकि टी टू ही वो टाइम है जब तक ये पार्टिकल एक्सेलरेटेड मोशन को छोड़ के यूनिफॉर्म मोशन में चला है। समझ रहे हो ना, समझो। तो टी टू के जगह पे पच्चीस माइनस दो गुना टी वन की वैल्यू हमने कितनी लाई बच्चू, पाँच। तो पच्चीस में से दस जाएगा तो बचेगा बच्चू पंद्रह second. Fifteen second is the required answer जब तक पार्टिकल यूनिफॉर्म मोशन में चली है एक्सेलरेशन और रिटार्डेशन के अलावा। आज की लेक्चर तो हल्का मचाते हुए यहीं पे खत्म करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ का और 1D motion finish. तुम्हें सीट दे रखा है, डिस्कशन चालू करेंगे जब हम 2D motion खत्म कर लेंगे और उसके बाद हमारा Kinematics खत्म। Kinematics के we will be the champions. आराम से, धैर्य से, अच्छे से, प्यार से, मेहनत से हमने खत्म करी है। बारह लेक्चर लगाए हैं सिर्फ 1D motion पढ़ने में, आठ या नौ लेक्चर लगाऊंगा 2D motion पढ़ने में, बाईस तेईस लेक्चर में Kinematics फिनिश। दस क्लास लूंगा सीट के डिस्कशन का, दो क्लास लूंगा डाउट का, फिर तो इंसान Kinematics की पीएचडी कर लेगा। ठीक है, तब तक मिलते हैं बच्चा, मेहनत करते रहना, मुझे ऊर्जा देते रहना। धन्यवाद, tata, bye bye, take care, good.